हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं हूं Pooja Singh and welcome back to my channel accounting master class. And इस टाइम हम डिस्कस कर रहे हैं CUET का अकाउंटेंसी का जो सैंपल पेपर है वो इस टाइम हम डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें दो लेक्चर वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूं and this is my third lecture video. ये मेरा तीसरा लेक्चर वीडियो है, राइट right? तो चलिए फिर देर किस बात की है, हम जल्दी से आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। अच्छा, पर लेक्चर स्टार्ट करने से पहले ना मैं आपके एक कॉमन क्वेरी, एक कॉमन डाउट जो बच्चे मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ रहे हैं उसका पहले रिप्लाई करना चाहती हूँ। काफी स्टूडेंट मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ रहे थे कि मैम CUET के लिए कोई बुक बता दीजिए। तो CUET एग्जाम के लिए आप ये बुक है Oswal Gurukul की, काफी अच्छी बुक है, आप ये रेफर कर सकते हैं। जैसे जो कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, ठीक है, इसमें हर स्ट्रीम के लिए, हर जो सब्जेक्ट डोमेन है उसके लिए सेपरेट बुक आ रही है मार्केट में, ठीक है। जैसे बीएसटी का, बीएसटी की ये बुक है, अकाउंटेंसी की है, इकोनॉमिक्स की है, ऐसी हर सब्जेक्ट डोमेन के लिए सेपरेट बुक मार्केट में अवेलेबल है और ये काफी अच्छी बुक है। देखिए, एग्जाम के लिए बहुत जरूरी है कि हम जितना ज्यादा क्वेश्चन लगा पाए, ठीक है, उतना ज्यादा प्रैक्टिस होगी, उतना ज्यादा हमारे लिए अच्छा होगा। तो ये जो question bank है, ये जो सैंपल पेपर की बुक है, ये काफी अच्छी है। इसमें देखिए नंबर ऑफ क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो देखिए 700 क्वेश्चन, 900 क्वेश्चन, 400 क्वेश्चन, तो इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन भी काफी अच्छे हैं और प्लस क्वालिटी ऑफ क्वेश्चंस भी काफी अच्छी है। और इसका जो सॉल्यूशन है वो डिटेल डिस्कशन किया गया है, डिटेल सॉल्यूशन इसमें बताए गए हैं, ठीक है। And as per the new syllabus, ये जो न्यू सिलेबस है, जो एनटीए ने न्यू सिलेबस इशू किया है, उसके अकॉर्डिंग ये बुक डिजाइन की गई है। और एक खास बात और है इस बुक की कि इसमें Chapterwise आपको हर चैप्टर की थ्योरी, ठीक है, और प्लस उसका जो एमसीक्यू है ये सेपरेटली Chapterwise इसमें लिखा गया है। जैसे आपको दिखाती हूँ, जैसे एग्जांपल के लिए ये जो अकाउंटेंसी बुक है उसका मैंने कुछ पेजेस के स्क्रीनशॉट यहाँ आपको दिखाए हैं। देखिए ऐसे करके कंटेंट है, जितने जो भी इसका सिलेबस है वो आपको अलग अलग चैप्टर, जैसे non profit organisation, partnership, goodwill, admission, retirement, dissolution, तो ऐसे करके पूरा जो सिलेबस है वो अलग अलग चैप्टर्स में है और हर चैप्टर की इसमें थ्योरी भी डिटेल में दी गई है। फिर उसके बाद हर चैप्टर का आपको सेपरेट एमसीक्यू करना होगा, ठीक है। एमसीक्यू प्रैक्टिस में दिए गए हैं और इनका detail explanation, detail explanation with solution दिया गया है। तो ये प्रैक्टिस के लिए काफी अच्छी बुक है। प्लस इसके साथ ही Oswal.io इनका पोर्टल भी है, Oswal.io के नाम से, वो भी आप एक बार जरूर विजिट कर सकते हैं। वहां पे भी आपको और sample paper, CUET sample paper मिल जाएंगे, जहां से आप ऑनलाइन टेस्ट देके सेल्फ असेसमेंट कर सकते हैं कि आपकी तैयारी कितनी है। तो जरूर इसका फायदा उठाइएगा, ठीक है, और इन बुक्स की हेल्प से पढ़िएगा, काफी अच्छी बुक्स हैं। और इनका जो बाइंग लिंक है, ठीक है, ये ऑनलाइन अवेलेबल है, इनका जो बाइंग लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप उसे रेफर कर सकते हैं, राइट। तो चलिए अब मैं आज जो हम क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं वो हम शुरू करते हैं, ठीक है। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है वो क्या है, Maximum limit of premium on share is, ये जो क्वेश्चन है, this question is from the chapter share capital. ये जो क्वेश्चन है ये किस चैप्टर से है? शेयर कैपिटल जो चैप्टर है उससे है ये क्वेश्चन। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि maximum limit of premium on share is, यानी जब जो शेयर्स हैं अगर प्रीमियम पे इशू किए जा रहे हैं, ठीक है, शेयर अगर प्रीमियम पे इशू किए जा रहे हैं तो मैक्सिमम लिमिट क्या होती है वो आपको बताना है। क्या वो पांच परसेंट है, दस परसेंट है, या नो लिमिट है, या not more than hundred percent. तो क्या मैक्सिमम लिमिट है ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, ठीक है। तो शेयर कैपिटल, वैसे एक बात कहूं, मेरे चैनल पे आपको क्लास ट्वेल्व की कंप्लीट वीडियो लेक्चर सीरीज मिलती है, बीएसटी का, इकोनॉमिक्स का एंड अकाउंटेंसी तीनों का कंप्लीट सिलेबस मैं अपने चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ, आपको वीडियो लेक्चर्स मिल जाएंगे। तो जब मैंने पढ़ाया था तो ये सारे ही टॉपिक मैं पढ़ा चुकी हूँ। तो जहां मैंने पढ़ाया था वहां पे मैंने डिटेल में बताया था शेयर कैपिटल वगैरह क्या होता है, कब share at par, premium, discount पे इशू करता है, तो क्या कंडीशन वगैरह होती है, वो सब वहां डिटेल में डिस्कस हुआ है। बट चलिए यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए जितनी इन्फॉर्मेशन चाहिए ना वो मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए, कंपनी जो होती है वो शेयर को इशू कर सकती है एट पार, प्रीमियम, हमने पढ़ा था, इशू कर सकती है, ठीक है। जब कंपनी शेयर को इशू करती है at its face value, face value या कह लीजिए नॉमिनल वैल्यू पे जब कंपनी शेयर को इशू करती है तब हम उसको क्या कहते हैं, हम कहते हैं कंपनी ने इशू किया है शेयर एट पार, ठीक। एंड जब कंपनी शेयर को इशू करती है at a value which is more than face value, face value से ज्यादा वैल्यू पे इशू करती है, तो हम उसको क्या कहते हैं कि कंपनी ने शेयर को इशू किया है किस पे, प्रीमियम पे, ठीक है। सौ रुपए की फेस वैल्यू थी शेयर की, कंपनी ने इशू किया है एक सौ पांच रुपए पे, यानी ये जो फाइव रुपीज है ना, that is that is premium. ये क्या है, this is the premium. और जनरली जो कंपनी फाइनेंशियली साउंड होती है, वेल मैनेज्ड होती है, जिनका पॉजिटिव रिपुटेशन होती है मार्केट में, वही कंपनी जिनका अच्छा गुडविल है मार्केट में, वही कंपनी जनरली शेयर्स को प्रीमियम पे इशू करती है। एंड कंपनी एक्ट 2013 के अकॉर्डिंग, कंपनी एक्ट 2013 के अकॉर्डिंग देयर इज नो लिमिट, ठीक है, maximum there is no limit on the premium of the share, ठीक है। कंपनी एक्ट 2013 के अकॉर्डिंग मैक्सिमम लिमिट ऐसी कुछ नहीं है, ठीक है, there is no maximum limit, ऐसी कोई भी मैक्सिमम लिमिट नहीं है। कंपनी जो प्रीमियम पे शेयर को इशू करती है इसकी कोई भी मैक्सिमम लिमिट नहीं है, ठीक है। तो यानी यहाँ पे आंसर आपको समझ में आ गया होगा, option C is the correct answer, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, company formed by special act is called, यानी वो कंपनी जो स्पेशल एक्ट के तहत जो फॉर्म होती है उस कंपनी को क्या कहते हैं। This is the second question. तो क्या उसको चार्टर्ड कंपनी कहते हैं, स्टैचुरी कंपनी कहते हैं, रजिस्टर्ड कंपनी कहते हैं, या नन ऑफ दीज, क्या कहते हैं उसे, ठीक है। तो क्वेश्चन समझ में आया, वो कंपनी जो स्पेशल एक्ट के तहत फॉर्म होती है तो उसे क्या कहते हैं। तो इस क्वेश्चन को करने के लिए मैं आपको ये जो तीनों टर्म है, ठीक है, इसके बारे में बता देती हूँ, फिर आप ही देख लीजिएगा कौन सा आंसर है। खैर मैं भी बता दूंगी आंसर, ठीक है।
सबसे पहला, सबसे पहला क्या है? Chartered company. चार्टेड कंपनी, ये टर्म शायद आपके लिए नया हो। चार्टेड कंपनी बेसिकली वो कंपनीज होती हैं जो इनकॉर्पोरेट होती हैं या जिनको ग्रांट राइट्स प्रोवाइड किए जाते हैं बाय रॉयल चार्टर्स। ठीक है, जो रॉयल चार्टर्स होते हैं वो इन कंपनीज को फॉर्म करते हैं, इनकॉर्पोरेट करते हैं एंड उनको राइट देते हैं। किस लिए राइट देते हैं? For the purpose of trade, trade के पर्पज से, व्यापार करने के पर्पज से, एक्सप्लोरेशन करने के पर्पज से जो रॉयल चार्टर्स होते हैं वो इन कंपनीज को इनकॉर्पोरेट करते हैं और इनको राइट्स देते हैं। ठीक है, तो ऐसी कंपनीज को कहा जाता है chartered company. Next is registered company. Registered company क्या होती है? रजिस्टर्ड कंपनी वो कंपनी होती है which is registered under the common company law. जो वो कंपनी जो रजिस्टर्ड है under common company law, common company law के तहत जो कंपनियां रजिस्टर्ड है, कॉमन कंपनी लॉ, तो इंडिया में कॉमन कंपनी लॉ क्या है? कंपनी एक्ट 2013। ठीक है, तो वो कंपनी जो कंपनी एक्ट 2013 के तहत जो रजिस्टर्ड है that are called registered company. और ये जो रजिस्टर्ड कंपनी होती है इनकी जो वर्किंग होती है वो होती है as per the company act. जो कंपनी लॉ है, कंपनी एक्ट है, उसके तहत वो काम करती है, ठीक है, वर्क करती है, तो that is called registered company. अगला क्या है? स्टैचुरी कंपनी। अगला क्या है? स्टैचुरी कंपनी, यानी वो कंपनी जो कॉर्पोरेट होती है, जो फॉर्म होती है by special act of parliament. देखिए यहाँ क्या है, स्टैचुरी, स्टैचुरी मतलब लॉ, ठीक है, तो वो कंपनी जो फॉर्म होती है through an special act of parliament, parliament के स्पेशल एक्ट के तहत या सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट लॉ, ठीक है, इसके एक्ट के तहत जो कंपनीज फॉर्म होती है ना, that are called statutory company, इनको स्टैचुरी कंपनी होती कहते हैं। And these company are fully finance by government. ये जो कंपनीज होती है ना, ये फुल्ली फाइनेंस कौन करता है? गवर्नमेंट करती है। और इनके जो पावर्स होते हैं, ये जो स्टैचुरी कंपनी है, इनके जो पावर्स है, इनके जो ऑब्जेक्टिव हैं और इन कंपनियों के जो लिमिटेशंस होते हैं, ये कौन डिसाइड करता है? ये लॉ डिसाइड करता है। जिस एक्ट के तहत ये, जिस स्पेशल एक्ट के तहत इन्हें फॉर्म किया गया है, उस एक्ट के तहत इनका पावर, इनका ऑब्जेक्टिव, इनकी लिमिटेशन डिफाइंड होती है। ठीक, तो ऐसी कंपनी को क्या कहते हैं? स्टैचुरी कंपनी। जैसे एग्जाम्पल के लिए, जैसे एग्जाम्पल के लिए है एयर इंडिया है, एसबीआई है, एल एल आई सी है, ठीक है, तो ये सब क्या है? स्टैचुरी कंपनी। ठीक, तो आप समझ गए होंगे यहाँ पे आंसर क्या है। एक बार स्क्रीन क्लियर करती हूँ। यहाँ पे आंसर क्या है कि स्पेशल एक्ट के तहत कौन सी कंपनी फॉर्म की जाती है? तो स्टैचुरी कंपनी फॉर्म की जाती है। तो यानी option B is the correct answer. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन भी बहुत अच्छा है कि reserve capital is not part of, reserve capital किसका पार्ट नहीं है? ठीक है, चार ऑप्शन दिए गए हैं, authorise capital, subscribe capital, unsubscribe capital, issued share capital. तो किसका पार्ट नहीं है ये पूछा गया है। ठीक है, तो एक चीज है, ये जो रिजर्व कैपिटल किसका पार्ट नहीं है, ये जानने के लिए आपको सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि रिजर्व कैपिटल क्या होता है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे मैंने पहले से ये फ्लो चार्ट बनाया हुआ है, ये आपको पता होना चाहिए। खैर, जब मैंने ये चैप्टर शेयर कैपिटल जब मैंने पढ़ाया है अपने लेक्चर वीडियोस में, तो मैंने ये बहुत डिटेल में समझाया है। अभी मैं दोबारा आपको समझा दूंगी, आप समझ जाएंगे इसमें आंसर कौन सा है, ठीक है। तो ये ये फ्लो चार्ट ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको मार्क कर लीजिए, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। ये समझ में आ गया तो इसका आंसर अभी आप तुरंत बता देंगे, ठीक। तो चलिए पहले देखते हैं रिजर्व कैपिटल क्या होता है। रिजर्व कैपिटल क्या होता है, देखिए नाम से ही समझ में आ रहा है, रिजर्व कैपिटल यानी वो कैपिटल, वो पूंजी जो कंपनी ने क्या की हुई है, रिजर्व की हुई है, ठीक है। यानी रिजर्व कैपिटल वो पार्ट होता है सब्सक्राइब कैपिटल का, ठीक है। सब्सक्राइब कैपिटल का वो पार्ट होता है जो कंपनी ने रिजर्व किया हुआ है, ठीक है, कंपनी ने रिजर्व किया हुआ है एंड कंपनी उसको कब कॉल करेगी, कंपनी ने उसको रिजर्व अपने पास रखा हुआ है और कंपनी इसको कल कब कॉल्ड अप करेगी, कब अपने शेयर होल्डर से ये पैसा कब मांगेगी, at the time of winding up, ठीक है। जब कंपनी वाइंड अप होगी या कह लो जब कंपनी लिक्विडेट होगी तब ये पैसा कंपनी मांगेगी अपने शेयर होल्डर से, ठीक है। अभी कंपनी ने इस पैसे को क्या किया हुआ है, रिजर्व किया हुआ है, ठीक है। तो that is called reserve capital. Reserve capital क्या है, ये वो पार्ट है सब्सक्राइब कैपिटल का जो कंपनी ने रिजर्व किया हुआ है और वो कंपनी कब कॉल्ड अप करेगी अपने शेयर होल्डर से, at the time of winding up, at the time of liquidation, that is called reserve capital. इसी को रिजर्व कैपिटल कहते हैं, ठीक। तो सवाल ये है कि रिजर्व कैपिटल क्या ऑथराइज कैपिटल का पार्ट है, सब्सक्राइब का है, अनसब्सक्राइब का है, इशूड का है, किसका नहीं है इसमें, सॉरी इसमें पूछा है नॉट पार्ट ऑफ, किसका पार्ट नहीं है, ठीक। तो अब मैं आपको ये डायग्राम दिखाती हूँ। देखिए सबसे ऊपर क्या है, ऑथराइज कैपिटल। फिर देखिए ऑथराइज कैपिटल क्या होता है, ऑथराइज कैपिटल मतलब कंपनी को कितना शेयर कैपिटल ऑथराइज अधिकार है मार्केट से रेज करने का, कितना शेयर के फॉर्म में कितना पैसा कंपनी मार्केट से उठा सकती है, that is called authorise capital, ठीक है। फिर एक्चुअली में कंपनी ने कितना कितने शेयर्स इशू किए मार्केट में, that is called issued capital, और जो नहीं इशू किए वो अनइशूड कैपिटल। फिर इशू तो कर दिए कंपनी ने, अब उसमें से कुछ शेयर क्या होंगे, बिकेंगे, और ऐसा भी हो सकता है कि कुछ शेयर ना बिके, कुछ अनसब्सक्राइब रह जाए, शेयर होल्डर उन्हें ना खरीदे, अनसब्सक्राइब रह जाए, तो वो क्या हो गया, अनसब्सक्राइब कैपिटल। और जो शेयर कंपनी सब्सक्राइब करेगी, खरीदेगी, वो क्या हो गया, सब्सक्राइब कैपिटल। अब उसके बाद सब्सक्राइब में भी अब कंपनी क्या करेगी, पैसा कॉल करेगी, ठीक है, जो भी शेयर का पैसा है वो कंपनी क्या करेगी, कॉल करेगी, पैसा मंगाएगी। जो मंगाएगी वो क्या होगा, कॉल्ड अप कैपिटल। और जो पैसा कंपनी अभी नहीं कॉल कर रही है that is called uncalled up capital, ठीक है। तो कॉल्ड अप कैपिटल में फिर आता है पेड अप, यानी जो जो शेयर होल्डर पैसा दे देते हैं वो होता है पेड अप कैपिटल, और अगर शेयर होल्डर पैसा नहीं दे पाते हैं तो वो क्या, वो होता है कॉल इन एरियर, ठीक। ये तो समझ में आ गया। अब इधर देखिए अनकॉल्ड अप जो कैपिटल है, ठीक है, जो पैसा कंपनी ने कॉल नहीं किया है, ठीक है, और जो पैसा कंपनी वाइंडिंग अप के टाइम कॉल करेगी, जब कंपनी वाइंड अप हो, कंपनी लिक्विडेट हो, उस समय जो पैसा कॉल करेगी वो क्या है, रिजर्व कैपिटल। वही तो है रिजर्व कैपिटल, बताया था ना अभी। तो रिजर्व कैपिटल की पोजीशन कुछ यहाँ पे आती है। तो अब मेरे ख्याल से ये जो डायग्राम है इसको देख करके आप बता सकते हैं कि reserve capital is not part of, किसका पार्ट नहीं है। तो रिजर्व कैपिटल ऑथराइज कैपिटल का तो पार्ट है, ठीक है, ऑथराइज कैपिटल का पार्ट है, सब्सक्राइब कैपिटल का भी पार्ट है, क्योंकि जो शेयर बिकेंगे, एक बार स्क्रीन क्लियर करती हूँ, क्योंकि जो शेयर बिकेंगे, जो सब्सक्राइब होंगे, उन्हीं का तो पैसा है जो कंपनी अभी नहीं वाइंड अप के टाइम मांगेगी, ठीक है। तो ये जो रिजर्व कैपिटल है ये सब्सक्राइब कैपिटल का भी पार्ट है, ऑथराइज कैपिटल का भी पार्ट है, एंड इशूड कैपिटल का पार्ट है, हाँ इशूड कैपिटल का भी पार्ट है, लेकिन अनसब्सक्राइब का पार्ट है, जो शेयर बिके ही नहीं, ठीक है। कंपनी ने एक लाख शेयर मार्केट में फ्लोट किया था, ठीक है, नब्बे हजार शेयर बिके, दस हजार बिके ही नहीं, ठीक है, तो वो क्या हुए, अनसब्सक्राइब कैपिटल। तो क्या रिजर्व कैपिटल अनसब्सक्राइब कैपिटल का पार्ट है? तो अनसब्सक्राइब कैपिटल का पार्ट नहीं है। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा, option C is the correct answer, ठीक है, समझ में आ गया ये। और ये जो डायग्राम है ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके थ्योरी पे भी, थ्योरी एग्जाम में भी, ठीक है। कोई क्वेश्चन अगर इस पे आता है तो ये डायग्राम जरूर बनाना चाहिए, और ये डायग्राम से बहुत सारे टाइप से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो ये डायग्राम काफी इंपॉर्टेंट है कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए भी, ठीक है। तो चलिए मैं आज का लेक्चर यहीं पे वाइंड अप करती हूँ। एक बार वीडियो को पॉज करके ये जो स्क्रीन पे आपको नंबर ऑफ सब्जेक्ट दिख रहे हैं, ये सारे ही सब्जेक्ट मेरे चैनल पे अपलोडेड हैं, इनका जरूर फायदा उठाइएगा, इसकी हेल्प से पढ़िएगा। वीडियो को पॉज करके ये एक बार सारे सब्जेक्ट आप देख सकते हैं। सेपरेट प्लेलिस्ट मेरे चैनल पे बनी हुई है, और चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस करिएगा, तभी आपको मेरे जो अपकमिंग वीडियोस हैं उनकी नोटिफिकेशन मिल पाएगी। और मेरे दोनों चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा। अब हम मिलेंगे अगले लेक्चर वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। God bless you.